Corel Draw में आज का हमारा टॉपिक है Corel Draw के अंदर बनाए हुए ऑब्जेक्ट को ग्रुप और Ungroup करना। ग्रुप एक समूह में किसी भी ऑब्जेक्ट को हम कैसे रखेंगे ताकि जब हम किसी ऑब्जेक्ट के अंदर या कुछ समूह के अंदर चेंजिंग करें तो वो सभी ऑब्जेक्ट के अंदर आपको चेंज होता हुआ दिखाई दे। तो ये काम आप Corel Draw के अंदर कैसे करेंगे, आज की क्लास में हम यही सीखने वाले हैं कि अरेंज मेनू के अंदर ये विकल्प आप देख सकते हो कि यहाँ ग्रुप का ऑप्शन दिया है, ग्रुप और Ungroup का ऑप्शन दिया गया है। शॉर्टकट तरीका भी आप देख सकते हो, कंट्रोल प्लस जी और कंट्रोल प्लस यू। ये विकल्प अभी एक्टिव नहीं है, जब तक आप ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट नहीं करोगे दोनों ऑब्जेक्ट, तब तक ये विकल्प आपका काम नहीं करेगा। आप देख सकते हैं ये ग्रुप का ऑप्शन यहाँ पे ऑन हो चुका है। तो आइए हम देखते हैं कि Corel Draw के अंदर हम बनाए हुए ऑब्जेक्ट को ग्रुप में कैसे रखेंगे और ग्रुप किए हुए ऑब्जेक्ट को हम Ungroup कैसे करेंगे। ग्रुप करने की ज़रूरत क्यों पड़ती है, ये सारे विकल्प आज हम आपको आज की क्लास में बताने वाले हैं। तो आइए हम देखते हैं ग्रुप करने का विकल्प। तो Corel Draw में आज का हमारा टॉपिक है ऑब्जेक्ट को ग्रुप और Ungroup करना तथा दूसरा है ऑब्जेक्ट को लॉक करना। जब एक से अधिक ऑब्जेक्ट आपकी ड्राइंग के अंदर अगर बनाए गए हैं और उनको हम चाहते हैं कि उनको एक ग्रुप में रख दें, ग्रुप में रखने से फ़ायदा ये होगा कि अगर उस ग्रुप के अंदर कोई भी बदलाव करना होगा तो उस ग्रुप के अंदर जितने भी ऑब्जेक्ट बने होंगे उन सभी पे बदलाव एक साथ हो जाएगा। अगर हम मूव करना चाहें तो एक साथ मूव हो जाएगा, अगर हम डिलीट करना चाहें तो एक साथ डिलीट हो जाएगा, अगर हम कलर में चेंजिंग करना चाहें तो एक साथ सभी ऑब्जेक्ट के अंदर एक साथ चेंजिंग हो जाएगा। तो आइए हम इसके लिए एक नया पेज ओपन कर लेते हैं। नया पेज ओपन करने के लिए आपको यहाँ प्लस साइन पे क्लिक करना होगा, एक पेज हमारा बन जाएगा। अब इस पेज के ऊपर हमें कोई ऑब्जेक्ट बना लेना है। जैसे मैं एक वर्ग बना लेता हूँ, कंट्रोल के साथ मैं इसको ड्रैग करता हूँ। मैंने एक सर्कल भी बना लिया, ओवल या सर्कल, ऐसे थे। अब देखिए दोनों ऑब्जेक्ट ये अलग-अलग सेलेक्ट होगा, अलग-अलग सेलेक्ट होगा। अगर आप इसके अंदर कलर फिल करते हो तो आप देखें इसके अंदर अलग और इसके अंदर आप अलग कलर फिल कर रहे हो। इसी तरह अगर इसका आउटलाइन चेंज करना हो तो आप इसके अंदर आउटलाइन चेंज कर सकते हो। आउटलाइन का कलर बदलना चाहते हो तो इसके ऊपर राइट बटन दबाइए, आउटलाइन का कलर बदलना है। और इसके अंदर भी अगर आपको आउटलाइन बदलना है तो आप इसको सेलेक्ट करके और इसके ऊपर भी कोई आउटलाइन दे सकते हो। हमने कहा कि अगर हम चाहते हैं कि इसको एक ग्रुप में रख दें, एक समूह में रख दें, ताकि हम इसको जब मूव करें तो हम एक साथ मूव कर सकें। इसकी साइज़ को अगर हम चेंजिंग करना चाहें तो हम एक साथ, जैसे इसकी साइज़ को बदलना है वैसे इसकी साइज़ को भी हम क्या कर सकें, बदल सकें, क्योंकि ये सभी काम आप सिंगल सिंगल कर रहे हो। तो ऐसा करने के लिए आपको इस सिलेक्शन टूल से इन दोनों ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट कर लेना होगा। अगर आप ग्रुप करना चाहते हैं तो सबसे पहले आप सिलेक्शन टूल से सिलेक्ट कर लीजिएगा और अरेंज मेनू के अंदर आप देख सकते हैं यहाँ ग्रुप का ऑप्शन दिया है। शॉर्टकट तरीका भी आप देख सकते हो, कंट्रोल प्लस जी। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके द्वारा सिलेक्ट किया हुआ ऑब्जेक्ट एक ग्रुप में बदल गया है। अब इसका फ़ायदा देखिए कि अगर हम एक ऑब्जेक्ट पे हम क्लिक करते हैं तो ये ऑब्जेक्ट भी सिलेक्ट हो जा रहा है।
अगर एक ऑब्जेक्ट को हम मूव करते हैं तो उसके साथ दूसरा ऑब्जेक्ट भी मूव हो रहा है। क्यों हो रहा है? क्योंकि इस ग्रुप के अंदर ये वाला ऑब्जेक्ट भी शामिल है। अगर हम इसको मूव करते हैं तो इस ग्रुप के अंदर ये वाला ऑब्जेक्ट भी है। अगर हम इसकी साइज़ को बड़ा करते हैं तो आप देखेंगे इसकी हाइट को अगर चेंज करते हैं तो दोनों ऑब्जेक्ट के अंदर बदलाव दिख रहा है। अगर हम कलर की बात करें तो आप देखें दोनों का कलर हमने एक साथ फिल कलर चेंज कर दिया। अगर दोनों का आउटलाइन एक साथ रखना है तो हम इसके ऊपर राइट बटन को प्रेस करेंगे, दोनों का आउटलाइन एक साथ बदल गया। अगर यही काम हमें सिंगल सिंगल करना होता तो एक बार आउटलाइन बदलते, एक बार फिल कलर बदलते। लेकिन आपने देखा कि हम दोनों काम यानी एक साथ फिल कलर और एक साथ आउटलाइन कलर को हमने चेंज कर दिया। अब अगर हम चाहते हैं कि हम ग्रुप से बाहर निकल जाएं तो आप यहाँ देख सकते हैं अरेंज मेनू के अंदर ही Ungroup का ऑप्शन दिया है। शॉर्टकट तरीका भी आप प्रयोग कर सकते हो। Ungroup के लिए कंट्रोल प्लस यू. जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे जो ऑब्जेक्ट एक ग्रुप के अंदर रख दिया गया था वो अब अलग-अलग हो जाएगा। एक विकल्प और देख सकते हो, Ungroup ऑल का भी ऑप्शन दिया है। इसका मतलब ये है कि अगर एक से अधिक ग्रुप आपके इस ड्राइंग पेज के ऊपर बने हुए हैं और उन सभी को आप एक ही बार में चाहते हो कि Ungroup कर दिया जाए तो Ungroup ऑल का ऑप्शन प्रयोग कर सकते हो। सबसे पहले हम, हम जो है यहाँ पे Ungroup के बारे में देख लेते हैं, फिर Ungroup ऑल का भी ऑप्शन दिखाते हैं। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे अब आप देख सकते हैं कि ये ऑब्जेक्ट अलग और ये ऑब्जेक्ट अलग सेलेक्ट हो रहा है। अगर हम इसको मूव करते हैं तो केवल यही मूव होगा, अब ये मूव नहीं होगा। अब चाहते हैं कि Ungroup ऑल भी करें। एक और ऑब्जेक्ट हम यहाँ पे बना लेते हैं, एक सर्कल बनाइए और यहाँ से आप कुछ शेप बना लीजिए, शेप आकृति जो आप जानते हो। ये देखिए कुछ इस तरह से। अब सिलेक्शन करिए, इसको एक ग्रुप में बांटिए, इसको एक ग्रुप में डाल दीजिए, अरेंज में जाइए, ग्रुप कर लीजिए, एक ग्रुप बन गया है, ये देखिएगा। अब इसको भी सिलेक्शन करने के बाद अरेंज में जाके आप इसको भी ग्रुप ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए, एक ग्रुप बन गया है। ये एक अलग ग्रुप बना और ये एक अलग ग्रुप बना है। इसको उठाइएगा, किसी एक ऑब्जेक्ट को ले जाइएगा तो ये देख सकते हैं कि तीनों ऑब्जेक्ट एक साथ मूव हो रहा है। हमने कलर नहीं फिल किया है तो कलर भी हम फिल कर सकते हैं। इतना करने के बाद आप चाहते हो कि ये जो अलग ग्रुप है ये अलग ग्रुप है, हम इन सभी ग्रुपों को हम क्या करें, अलग-अलग तोड़ दें ताकि सभी ऑब्जेक्ट अलग-अलग सेलेक्ट हो सके। तो आप एक काम करेंगे, सिलेक्शन टूल से आप पूरे ग्रुप को एक साथ सेलेक्ट कर लीजिएगा, अरेंज के अंदर जाइएगा और Ungroup ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा। आप देखेंगे कि अब ये ऑब्जेक्ट अलग-अलग हो चुके हैं, यानी एक साथ अगर कई ग्रुप बनाए गए हैं और उन सभी ग्रुप को हम क्या करना चाहते हैं, Ungroup करना चाहते हैं, अलग-अलग ग्रुप में जो रखा हुआ है उसको हम तोड़ देना चाहते हैं, तो आप इस ऑप्शन का प्रयोग कर सकते हैं। तो इस तरह हम किसी भी आकृति को, ऑब्जेक्ट को ग्रुप एक समूह में रख सकते हैं। आप देख सकते हैं दूसरा जो विकल्प हमारा दिया गया, ऑब्जेक्ट को लॉक करना या अनलॉक करना।
किसी आकृति को जो आपने अपने ड्राइंग पेज के ऊपर बना रखा है, अगर हम चाहते हैं कि उसकी आकृति में कोई बदलाव ना हो, कोई चेंजिंग ना हो, तो उसको हम लॉक कर सकते हैं। और लॉक करने के लिए आपको अरेंज मेनू के अंदर ही विकल्प मिल जाएगा। आप यहाँ देखेंगे अरेंज मेनू के अंदर जब हम जाएंगे तो अरेंज मेनू के अंदर यहाँ पे लॉक और अनलॉक का ऑप्शन दिया है। अभी ये काम नहीं कर रहा है क्योंकि हमने सिलेक्शन नहीं किया है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, हम उस आकृति को सिलेक्ट कर लेते हैं जिसको हमको लॉक करना है। सिलेक्शन करने के बाद अरेंज मेनू के अंदर जाइएगा और यहाँ देख सकते हैं लॉक ऑब्जेक्ट का ऑप्शन दिया गया है। जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे आप देख सकते हैं कि जो आठ वर्गाकार बिंदु दिख रहा था, जिसके द्वारा हम ऑब्जेक्ट की पोजीशन में बदलाव कर रहे थे, जिसके द्वारा हमें सिलेक्शन दिखाई दे रहा था, अब ये लॉक हमें बता रहा है कि ये इसकी स्थिति में कोई भी परिवर्तन नहीं कर सकते। आप देखिए, अगर हम इसको उठा के ले जाना चाहते हैं, कहीं कहीं मूव करना चाहते हैं, तो ये लॉक हमें बता रहा है कि नहीं, ये मूव नहीं होगा। अगर आप कीबोर्ड से डिलीट करना चाहो तो आप कीबोर्ड से डेल बटन दबा के भी देखिएगा, डिलीट नहीं करेगा। यहाँ तक कि अगर आप कलर वगैरह बदलना चाहते हो तो कलर भी चेंजिंग नहीं करने देगा। कोई भी बदलाव अब इस ऑब्जेक्ट के अंदर संभव नहीं है। लेकिन अगर यहीं पे अगर इस ऑब्जेक्ट के अंदर देखिए तो इसके सिलेक्शन में और इसके सिलेक्शन में आपको अंतर दिख रहा होगा, आप देख पा रहे होंगे। मैं इसको थोड़ा सा और जूम करता हूँ। इसके सिलेक्शन को देखिए और इस पर जब हम क्लिक कर रहे हैं तो इसके सिलेक्शन में देखिए, इसको हम उठा के कहीं भी ले जा सकते हैं, इसकी साइज को बदल सकते हैं, इसके कलर को बदल सकते हैं। लेकिन इसके अंदर हमने कहा कि ये सिलेक्शन जो दिखा रहा है, ये लॉक का सिंबल जो दिखाई दे रहा है, ये बता रहा है कि आप इसके अंदर कोई भी चेंजिंग नहीं कर सकते हो। तो अगर आपको कहीं ज़रूरत पड़ रही है अपने ड्राइंग के अंदर कि किसी ऑब्जेक्ट को हम लॉक करके रख दें ताकि उसके स्थान को हम बदल ना सकें, उसमें कोई भी परिवर्तन, कलर, स्टाइल या हम जो भी विकल्प यूज़ कर सकते हैं एक ऑब्जेक्ट के अंदर वो हम प्रयोग न कर सकें, तो इसके लिए हमें लॉक ऑप्शन का प्रयोग करना होगा। अगर लॉक किए हुए ऑब्जेक्ट को आप चाहते हो कि हम अनलॉक कर दें तो आप देख सकते हैं अनलॉक ऑब्जेक्ट का ऑप्शन दिया है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे अब वो सिलेक्शन फिर से अनलॉक हो चुका है। अब इसको आप कहीं भी ले जा सकते हो। देखिए इसको हम यहाँ से बड़ा और छोटा कर सकते हैं, साथ ही हम इसके अंदर कोई भी कलर फिल करना चाहें तो हम कलर भी फिल कर सकते हैं। ध्यान दीजिएगा, अगर आपने कई अलग-अलग ऑब्जेक्ट को एक साथ लॉक किया है या अलग-अलग लॉक किया है तो हम उन दोनों को एक साथ अनलॉक कर सकते हैं। आप देखिए ये भी लॉक है, लॉक दिखा रहा है, और ये भी लॉक है, दोनों ऑब्जेक्ट लॉक है। अगर हम चाहते हैं कि दोनों ऑब्जेक्ट को एक साथ अनलॉक कर दें तो आप दोनों को एक साथ सेलेक्ट कर लीजिएगा। आप यहाँ पे अनलॉक ऑल ऑब्जेक्ट पे जब आप क्लिक करेंगे तो जो ऑब्जेक्ट आपके लॉक हो चुके थे, आप देख सकते हैं कि दोनों ऑब्जेक्ट अनलॉक हो चुके हैं।
सिलेक्शन थोड़ा सा आपको दिखाएगा नहीं, लेकिन आप ड्रैग करिएगा सिलेक्शन हो जाएगा। तो इस तरह हमने आपको आज की क्लास में बताया कि हम किसी ऑब्जेक्ट को जो Corel Draw के अंदर बनाया गया है उसको ग्रुप कैसे करेंगे और ग्रुप किए हुए ऑब्जेक्ट को Ungroup कैसे करेंगे। साथ ही हमने आपको लॉक करना और अनलॉक करना भी बताया। उम्मीद करते हैं कि आज की जानकारी आपको पसंद आई होगी, वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, कमेंट्स करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें। तो आज की क्लास में बस इतना ही। नमस्कार, जय हिंद।